Hi everyone, welcome back to my channel, कैसे हो आप सभी, I hope आप सब अच्छे ही होंगे, खुश होंगे, तंद्रूस्त होंगे, और बिमारीों से दूर होंगे, जो कि आज कल की सबसे फेवरेट बिमारी चल रही है, नजला जुखाम बुखार खासी, यही सब, और दिल्ली में परदूशन, तो बहुत ज लिए हुई हूँ, क्योंकि सुबह से न, मतलब ऐसे ही में हो रखा था, वीडियो भी मैंने शुरू नहीं किया था, कपड़ों की तह लगाई है मैंने अभी, और एक बात और मैं यहीं पर आप लोगों के साथ में शेयर कर देती हूँ, हमने देखा है अपने लिए एक मकान और आप लोगों को भी दिखाऊंगी, आप इस वीडियो में आगे देखोगे, प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कैसा लगा है, पसंद हमें आ गया है और काफी अच्छा भी है, मतलब हमारे सामान के हिसाब से हमारे हिसाब से हमें पसंद आ रहा है, अभी सब चीजे फाइनल होना बाकी है, अगर वो पूरी तरीके से फाइनल हो जाता है, तो फिर हम वही पर देखते हैं, मतलब वो यह ना मकान लेने से पहले हजार चीजे सोच नहीं होते हैं, सब चीजों को ध्यान में रख करके ही सीफ्ट करेंगे, सारी चीजे देखेंगे, औ और फिर मैंने सोचा, मैंने वहां की वीडियो बनाएं, मुझे मतलब जो मकान लुक वाइज और जिस तरीके से वो बना है, इस पेस की हिसाव से मुझे पसंद आ रहा है, और आप लोग देखना और बताना फिर की कैसा है, अभी मैंने कपडों की तह लगाई है, सारे कपड पर कुछ काम नहीं मिल रहा था, मैं थोड़ा सा फिरी भी थी, तो मैंने सोचा चलो मसीन लगा लेती हूं, और आज मैं खाने में बनाऊंगी पालक पनीर, तो आज मेरा मन है पालक पनीर बनाने का, दूद गरम करके रखा है, फ्रीज में रखना है, ठंडा हो गया है, और पताम का पैकेट भी खोला था, बटर डब्बे में नहीं डाला है अभी तक भी, इसको मैं डब्बे में डाल देती हूं, कपड़े कुछ दूल गए हैं, वो सारे कपड़े दूल के ये रखी हुए हैं बैड पर, इनको मैं स्टेंड पर डालूंगी, वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, I hope आप लोगों को पसंद आएगा, वीडियो अच्छा लगेगा, तो लाइक जरूर कर दीजेगा, चलिए फिर आज का व्लोग स्टार्ट करते हैं जैसे कि मैंने मसीन भी लगाई हुई है, तो साथ की साथ में मेरे कपड़े भी धूल चुके हैं, थोड़े बहुत ही बच चुके हैं थोड़े बहुत ही बच रहे हैं, वैसे सारे वोश हो चुके हैं, यहाँ थोड़ा सा पानी डिल गया था, तो मैंने जो यह पायदा ने वही उस पर डाल दिया और मैं अभी करियू इन से कुछ बाते भी, तो वही आप लोगों को पता ही है, चल रहा है आज कर हमाला सिफ्टिंग का बहुत सारे काम एक दम से आ गए हैं, तो वही सब सुलझाने में, बाचीत करने में, और अभी हम पी रहे हैं चाए, थोड़ा सा यह लेकर क्यायते मां वह आप अपने बालों के लिए, स्कीन के लिए, लिप्स के लिए और नेल्स के लिए यूज कर सकते हो, और अगर मैं बात करूँ इसकी पैकेजिंग की, तो यह ना, मतलब पहले एक डब्बे में था, डब्बे में से जम मैंने निकाला, तो यह उपर से भी इसको अच्छी जो बोतल है, वो निकलेगी, तो मैंने जो इसकी पनी थी, वो हटा दी है, और यह है इसकी बोतल, तो वाव के जितने भी प्रोडेक्ट होते हैं, वो डर्मत लोजिकली टेस्टिड है, नैचूरल है, और इन में कोई भी मिलावट नहीं होती है, जैसे कि मैं आप लोगों के साथ मैं वाव के एक, दो तिन प्रोडेक्ट और शेर कर चुकी हूं, तो लोग मुझे ये भी बोलते हैं कि क्या आप यूज करते हो, तो आप इनका रिव्यू सेर करते हो, तो जी हा मैं इनको यूज करती हूं, क्योंकि वाव के सभी प्रोडेक्ट मुझे परसनली बहुत ज्यादा पसंद है और मुझे सूट भी कर रहे हैं आप लोगों को पता ही है मेरी स्कीन जो है वो बहुत ज्यादा सेंसेटिव है और मेरी स्कीन पर कोई मतलब वैसी कैसी चीज में यूज नहीं कर सकती हूं बट वाओ के मैं सारे प्रोडक्ट यूज कर सकती हूं क्योंकि मुझे इन पर ट्रस्ट है इसलिए और इसकी जो भी डीटेल है वो मैं अभी आप लोगों को बता देती हूं अगर आपको इसको पर्चेज करना है तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्रिशन बोक्स में दे तो गाइज यह है वाओ का स्कीन साइन्स केश्टर ओयल और इसको अरंडी का तेल भी हिंदी में इसको अरंडी का तेल बोलते हैं और यह 100% प्योर एंड कोल्ड प्रिस्ड है गंटेंस नो एडिटवीज और यह हेल्थी हेर के लिए स्कीन के लिए और आई लैसिस के लिए लिप्स के लिए नेल्स के लिए आप इसको यूज कर सकते हो और यह नो मिनिरल ओइल सिलिकॉन इसमें कोई भी मिनिरल ओइल एड नहीं है ना ही कोई सिलिकॉन से है कि जितनी भी क्वालिटीज है इसको कैसे कैसे यूज करना है किन-किन चीजों से मिलकर के यह बना हुआ है उसका सब कुछ इसके पीछे दिया हुआ है तो आप इसको यूज कर सकते हो मंगा सकते हो अगर आपको इसको जरूरत है तो इसको अगर आप अपने लिप्स पर यूज करना चाहते हो तो इसको रात को अपने होटो पर दो भून लीजिए यह के उपरे की पंप दिया हुआ है तो जैसे ही आप इसको प्रेस करोगे तो इसमें से जो है वो केश्टर ओल आएगा और अगर आप अपने नेल्स के लिए यूज करना चाहते तो आप इसको अपने नेल्स पर रात को लगा करके लेट जाएए और सुभा तक के लिए छोड़ दीजिए ऐसे ही आपको यह अपने लिप्स पर भी यूज करना है अगर आपको कोई बालो की प्रोब्लम है तो आप बालो पर भी इसको यूज कर सकते हैं इसकीन के लिए यूज़ करना है तो अपने फेस पर इसको लगा करके अच्छे से मसाज कीजिए, अगर आप इसको खरीदना चाहते हो तो इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बोक्स में दे दिया है, आप वहां से जाकर के इसको चेक आउट कर सकते हैं, मैं अभी इसको एपलाई कर रही हूँ अपने फेस पर, तो तोड़ा सा मैंने अपने हाथों पर ले लिया है, अच्छे सिर्फ चेहरे पर इसकी मसाज कर लूँगी, आप अपने इसको लिप्स पर भी एपलाई कर सकते हैं, रात को लगाईए, सुबा को वोश कर लीजिए, इ नेल्स को भी इस पर मैंने मसाज कर लिया है, बालों पर एपलाई कर सकते हैं, अगर आपके बालों में डेंडर फेर और बहुत सारी परेशानिया होती है, बालों से जुड़ी भी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा, तो गाइस मुझे आज बालाई भी कर लेती हूं साथ के साथ में, तो मैंने यहाँ पर पानी रख दिया है गरम होने के लिए क्योंकि सर्दी आ गी है, तो सर्दियों में गुन-गुना पानी ही डालना चाहिए, उसी से मक्षम ज़्यादा जल्दी से आ पाता है, और मैंने एक विगोने में कर ली ह मलाई और इसको मैंने एक गंटा पहले ही फ्रिज से निकाल करके रख दिया था, एक गंटा हो चुका है इसको निकाले हुए, थोड़ा सा नॉर्मल टेंप्रेचर में आ गई है क्योंकि फ्रिज में ज़्यादा ठंडी रहती है, तो यह नॉर्मल उसमें आ गई है भी और इस बिगोने में भी मलाई थी, तो मैंने इसी में पानी रख दिया, जिसलिके सारी मलाई जो है, वो भी पिगल जाएगी तो मैंने इसमें गरम पानी डाल दिया, गरम ज़्यादा तेज पानी नहीं डाला है, क्योंकि सर्दी के हिसाब सही पानी इसमें मैंने एड किया है, और थोड़ा थोड़ा पानी डाल डाल करके, मैं इसके हैंड गलेंडर की सायता सही, इसमें से जो हैं मक्खा निकाल तो यहां पर मैं काट रही हूँ अभी पनीर क्योंकि मुझे पालक पनीर की सबजी बनानी है तो थोड़े से मैंने क्यूब्स काट के रख ली है पनीर काट दिया है और अभी जो यह पालक है उसको मैं अच्छी तरीके से साफ कर रही हूँ क्योंकि इसमें बहुत सारा पत्ते जो हैं वो खराब भी हैं एक एक पत्ता मैंने छाट करके अलग-अलग निकाला है और बस इतने सारे पालक में से यही पालक निकला है जो अच्छा सा है तो इसको अच्छे से मैं वोश कर लूँगी और दूसरी तरफ कड़ाई में मैं पानी रख दूँगी गरम होने के लिए तो पानी गरम हो रहा है तब तक में जो ऐथ टमाटर है वो काट लूँगी यह टमाटर में अच्छी तरीके से धोलिये हैं और इसके बाद मैं इसमें चार से पांच जो टमाटर है वो डालूँगी और हरी पिर्च और पेस्ट बना लूँगी प्याज, अद्रक और लहसु इसमें प्याज कटती है, क्योंकि अगर हम मिक्सी में भी प्याज काटते हैं, तो मिक्सी में भी उसका पेश्ट सा बन जाता है, जो कि चिपकने लगता है, तो इसमें ज्यादा अच्छा लगता है, तो मैंने इसमें अधरक, प्याज और लहसुन तीनों चीज डाल ली है, और यहां पानी भी गरम हो गया था तो मैंस में जो यह पालक के पते हैं जो मैंने अच्छी तरीके से वोश करके रखे होएं वो डाल दूँगी पालक को ज़्यादा नहीं पकाना है ओवर्कुक नहीं करना है बस यह सोफ्ट से हो जाए मतलब आधा पकाना है इनको क्योंकि जब यह ज़्यादा पक जाते हैं तो इनका जो color है वो भी change हो जाता है तो यह बिल्कुल जो है वो सोफ्ट हो चुके हैं थोड़ा समय इनको और वो करूँगी और फिर इनको ठंडे पानी में निकाल लूँगी तो इसको भी प्याज टमाटर प्याज अद्रक लैसुन इसको भी हम चोप कर लेते हैं पनीर भी कट चुका है और जो पालक है वो भी मतलब अल्मोस्ट बनी चुक मैं ने ले लिया है थंडा पानी जो कि मैंने थोड़ा सा उसको फ्रिज में रखा हुआ था थोड़ी देर के लिए तो ठंडे पानी पालक के पत्ते हैं और फिर इसका एक बरीक सा पेश्ट बना लूगी मिक्सी में तो अभी मैं इसको मिक्सी के जार में ही निकाल रही हूं दूसरी तरफ यह बना रहे हैं चाय क्योंकि जब से मेरे गला खराब हुआ है तो अगर मैं चाय पी लेती हूं अदरक डाल करके तो थ अगरे आसा खाना पीना बनाते हैं और आज तो मेरा मलाई का काम भी हो रहा है तो किचन जो है वह बहुत ज्यादा फैल जाता है बहुत ही ज्यादा तो मैंने इसमें सरसो का तेल डाला है कड़ाई में थोड़ा सा डाल दिया है मक्षन तो मक्षन को अच्छे से और तेल को गरम करने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी जीरा जीरा डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा हींग भी एड करूँगी इनको अच्छे से चटका लूँगी कुछ-कुछ वर्ड मिक्स्टेक हो जाते हैं आप माइन मत कीजिएगा तो अभी इसमें मैंने प्याज द्रक ल अरहे लाके पकालओंगी और फिर मैं डालूँगी इसमें सारे सूखे मसाले सूखे मसालों मैंने इसमें हल्दी सौफ धनिया पारडर लाली मिर्च पारडर और सबजी मसाला यह सब चीज़े डाल दी हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है मसालों को जो इस चौkt तय को बस यही इसमें एक दिहान रखने की बात हुए धिक मसाले जो हैं वो कच्चे नहीं होने चाहिए आप उनको अच्छे से पका लिजे तो मैने इसको दख करके पका लिया है जब अगंतर नहीं हुआूज अगर मात पालक पीज नतरugu के gráfic opened वही और इसमे щah से पाइट कर दूंगी नमक डालने के बाद में इसको अच्छे से मिला लूँसमें पादने हैं פानी डालना और भी डालूम मैं इसमें जो मैंने पनीर काटके रखा हुआ है वो बट उससे पहले मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और अपने हिसाब से आपको इसमें पानी डालना है क्योंकि पनीर डालने के बाद में भी आपको इसको खदगाना है क्योंकि पनीर में जो है वो पालक का जो ये मिक्सर उसका टेस्ट जबी जाएगा जबी थोड़ी सी देर के लिए पकेगा तो मुझे तो जो ये पनीर के टुकड़े कुछ-कुछ इसमें मिल जाते हैं वो अच्छा लगता है मतलब थोड़ी से टूट-टूट के जब इसमें मिलने लगते हैं वो वाला मुझे मतलब वो अपनी चोईस होती है अपनी पसंद होती है कि आपको कैसा टेस्ट कौनसी सबजी का कैसा टेस्ट पसंद है तो बस मैंने उसी हिसाब से पानी डाल लिया था तो मेरी पनीर की जो सबजी है वो बन करके तैयार है और देखने में भी काफी अच्छी लग रही और खाने में तो उससे भ बटर डाल लीजिए और मक्का की रोटी के साथ में तो और भी ज्यादा अच्छी लगती है तो यहां पर मैं घी भी निकाल रही हूं तो घी मतलब मैं अभी गरम कर दूंगी थोड़ा ही है तो थोड़ा है तो जल्दी से निकल भी आया और जल्दी से गरम भी हो जाएगा तो मैंने यहां पर घी भी रख दिया है गरम होने के लिए थोड़ा ही था जल्दी भी हो जाएगा जब ज्यादा मलाई खटी हो जाती है तो उसमें बहुत ज्यादा परेशानी होती है फिर और इधर पनीर भी बन करके तयार हो गया है अच्छा सा टेश्टी सा पनीर मक्का कि रोटी मुझसे नहीं बनती है वरना मैं वह भी बनाती और इधर रखी है अच्छा है देखती हूं इसको छोंक लगा लूँगी कीचन पूरी मैंने थोड़ी बहुत संगवा दी है और अभी इसमें मुझे टमाटर भी करने है उनको बोश करके रख दूँगी इसमें टम कपड़े दूल गए है वो भी मुझे स्टेंड पर डालूंगी पर मैं सोची हूं कि सबसे लाष्ट में ही जो यह कपड़े है वो स्टेंड पर डालूंगी और बस अब रोटी रोटी बनानी रही है खाने का टाइम हो रहा है और जो बरतन हुए है उनको भी साफ कर लेती में अभी चलिए फिर जिल्दी जिल्दी से काम कर लेते हैं और फिर आप लोगों से बाते करते हैं यहां पर घी जो है वो बन करके तैयार हो गया है आपको बस एक ही बात का ध्यान रखना है तेज आच रखनी है और इसको चलाते रहना है ताकि बरतन में नीचे ना लगे तो बहुत जल्दी से आज बन गया क्योंकि थोड़ा था जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था अब देखी सकते हैं उपर बहुत जाद मतलब भीट भढ़ागा हो जाता है अगर मैं इस टैंड वहीं खड़ा कर देती हूं करना पड़ता है मजबूरी है क्या कर सकते हैं तो गी जो है वो मैंने डब्बे में डाल दिया है और बहुत डर लगा था मैंने का इनको कि चलो य अब ही मैं लगा रही हूँ आटा तो आटा लगाने के बंद क्योंकि इसको रखना है थोड़ी सी देर के लिए मैं सोची तिस में थोड़ा सा चावल का आटा मिला लेती हूं पर चावल का आटा नहीं था और यह ना किलिप आगे पीछे हो गई थोड़ा सा आटा बनाने की पहले थी और घी डालने के बाद में थी बट मैंने फिर नहीं किया कि नहीं कोई बाद नहीं जो गलती होगे उसको दिखाने में क्या जाता है तो ये मुझसे मिस्टेक होगे थी इनको किलिप को आगे पीछे करने में बट कोई बात नहीं आप लोग समझ सकते हो तो अभी मैं बना रही हूं रोटी और जैसे ही मैं रोटी बनाती हूं तो साथ की साथ में डालना सुरू कर देते हैं क्योंकि गरम गरम रोटी खा लेते हैं ये इनको तो गरमी पसंद है और बस वहिया को भी और मांटू को भी घाल के दे देंगे डाल के दे देंगे खाना तो अभी मैं कि और इस टाइम को लेकर जाद है क्योंकि एतना सारा सामान है आप लोग समझी सकते हो तो उस चीज की सबसे जाधा टैंशन है तो वही स सब चीजmp Secrets और यहां मैंने इस पेटी में अपना सारा जो मंतली राशन है जो बच जाता है वो रख दिया क्योंकि स्टोर रूम टाइफ कुछ है नहीं तो जगह नहीं मिलती सामान को रखने की तो इसी अटैची में मैंने सारा सामान जो है वो रख दिया है सो फाइनली ये है वो मकान जो की हमने देखा है मैं एक दिन पहले ही इसको देखने गई थी सो चाह आप लोगों को भी दिखा देती हूँ टूरूम सेट है ये दो कमरे है अभी बना है काम रह रहा है अभी इस मकान में पूरा काम भी नहीं हो पाया पर मुझे जो है ये घर ब खुला भी है मतलब मुझे आल्मोस्ट जो मैं अगर बताओं то मुझे काफी पसंद हाई सेपरेट है इं कामरे में धसी साइब यह एक और यह इसके उपर बाला किचन थोड़ा बड़ा है अभी इस काम काम रह रहा है तो मतलब आप लोगों को कैसा लगा प्लीज मुझे कमे बेच्वीशिंग आएरिया था वह मुझे काफी पसंद आया। इन्मोंने बहुत अच्छे तरीके से इसको बनवाये। और यह जो मकान है जसका हमने देखा यह इनके दोस्त्ति हीं ही, उन्ही का मकान है। तो देखते हैं जैसे भी final होता है अगर यह final हो जाता है या कोई और final होता है पर मुझे मतलब काफी अच्छा लगा और गली बंद गली है इसा नहीं है कि मतलब गली वो है बंद गली है बिल्कुल last वाला मकान है गली में भी तो मतलब अगर हम safety की बात करें तो काफी अच्छी safety है और गली भी काफी अच्छी थी मतलब सारा total मिला करके गली काफी अच्छी थी काफी अच्छे लोग थे गली में भी और सारी बात तो ये थी कि घर अच्छा था मतलब अब देखते हैं अब अगर फाइनल हो जाता है तो हम इसी को फाइनल करेंगे तो गाइस घाना पीना सब कुछ हो गया है और आभी मैं बैठी हूँ आप लोगों से बाते करने और जैसे की मैंने आप लोगों को दिखाया आपको कैसा लगा अगर प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताईयेगा और एक दो दिन से मैं नहीं किसी का नाम नी लेना चाऊँगी नाहीं कुछ बोलना चाऊँगी और मैंने बहुत सोचा इस बारे में कि मैं इस बारे में कोई बात नहीं करूँगी, कुछ भी नहीं बोलूँगी, बस एक बात बोलना चाहूंगी, कि बस थोड़ा सा सोच समझ कर, थोड़ा सा जुबान पर कंट्रोल करके, अगर आप कुछ बोलोगे, तो मैं भी, मतलब मैं थोड़ा सा, देखें, अच्छा तो फील नहीं होगा, क्योंकि अगर कोई किसी को गाली देगा, कुछ गलत सरत बोलेगा, अच्छा फील तो नहीं होता है, पर ये कि अगर हो सकता है, तो प्लीज आप लोग अपना थोड़ा सा जुबान पर कंट्रोल करके, बोल लिया करें बुरा लगता है यार, जो मतलब बोल जाते हो, क्या लिख जाते हो, कोई आइडिया नहीं होता आप लोगों को, बट देखें, मैं यहाँ पर एक बात बहुँच अच्छे से समझ चुकी हूँ, कि हर बात को किलियर करना, हर बात के बारे में क्लियरिफिकेशन देना, हर बा मैं नहीं कर सकती हूँ, देखें, आप लोगों की मर्जी है आपको जो बोलना है, सोच के हिसाब से, मैं यहाँ पर बात यह बहुत अच्छे से समझ चुकी हूँ, कि इनसान अपनी सोच के हिसाब से बोलता है, जो उसकी म flex reality होता है, उसके हिसाब से बोलता है, कि मेरी जो सो प्रक्तिनमर्य जिसकर ये जिसका जैसा मन होता इसे पैसे ही बाते करते हैं थीक है गाली दे लिजये जूटी बोली मतलब कुछ भी बोल लिजये वह आप लोगों पर वो सब कुछ पार हो गई बट मैं नहीं बोलना चाहरी हूं इस बारे में हसके इसलिए बात करें हो क्योंकि लिख्योंगे आप जो भी है न वो लिखेंगे वो अपना परीचे यहां पर देखर के जाएंगे तो आपका most welcome है आईए देखिए गाली दीजिए जो आपकी मर्जी है आप कर सकते हो पूरी तरीके से आपकी इच्छा पर निर्भर करता है बट मैं इस टाइम पर बहुत जादा बिजी हूं मेरे साथ बहुत सारे काम है अभी फिलाल जो मुझे करने है और यूटूब भी मेरा काम ही है जिसको मैं बहुत लगन से बहुत इमानदारी से कर रह है तो जो फाइनल हुआ है मतलब जो अभी तक का फाइनल हुआ है वह मैंने आप लोगों को दिखाया है तो आप प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको कैसा लगा और गाइस मैं यहाँ पर किसी को गलत साबित करने की कोशिश नहीं कर रही हूं बस एक कमेंट रीड करती हूं कोई कमेंट ऐसा नहीं जाता है चाहे वो 400 आजाए चाहे वो 1000 आजाए एक एक कमेंट में पढ़ती हूं इसलिए आपको बोलती हूं कि आप लोग मुझे कमेंट किया करें रिपलाई नहीं कर पाती हूं वो अलग बात है बट मैं रीड एक एक कमे प्लोग कर रही है और एक सुबह सुभा में आता है गायतरी का वो मुझे मतलब डेली सबसे पहले उनका कमेंट तो बहुत सारे लोग हैं बहुत सारे जिनके मुझे नाम याद हो चुके हैं तो गाइस देखें अच्छाई में भी मैं याद रखती हूं और बुराई में भी मैं याद रखती हूं बट मैं यहां किसी के अच्छाई और बुराई नहीं बता रही हूं वो आप लोगों की इच्छा है जैसा आपको करना है पूरी तरीके से आप लोगों पर ही निरबर है बस मुझे यह बता दीजेगा आपको कि मेरा यह घर कैसा लग रहा है वैसे हम और भी ट्राइ करेंगे और भी देखेंगे फाइनल क्या होता है क्या नहीं होता है उस सब कुछ आप लोगों के साथ में डिसकस करूँगी तो चलिए गाइस इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा लाइक किये बगेर मत जाएगा प्लीज मैं रिक्वेस्ट करती हूँ आपसे लाइक कीजिएगा जरूर मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट व्लोग में तब तक के लिए ब